हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ, अगर आपके पास भी बहुत सारे एप्लीकेशन है तो उसको uninstall kaise कर सकते हैं, जो प्री इंस्टॉल होता है, जो पहले से इंस्टॉल आता है, उस ऐप की बात कर रहा हूँ। तो इसके लिए आपको फ्रेंड्स इस चैनल को पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, तो सबसे नीचे जाना है और आपको ढूंढना है उस एप्लीकेशन को, मतलब जिसको आप uninstall करना चाहते हैं। तो सबसे नीचे जाएंगे तो आपको देख सकते हैं ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये रहा। और इस कलर का आपको देख सकते हैं बॉक्स दिखेगा चार, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट दिखेगा, ऐप परमिशन, बहुत सारे ऑप्शंस। तो आपको डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, तो इसको नहीं, आ, सी सेटिंग ऐप्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ से जो भी एप्लीकेशन को आप uninstall करना चाहते हैं उसको चयन करेंगे, यानी कि सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप उसको uninstall कर पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। फॉर एग्जांपल मैं इसको uninstall करना चाहता हूँ, इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से uninstall कर दूँगा, तो ये uninstall हो गया। इसी प्रकार से आप किसी भी एप्लीकेशन को uninstall कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं आपको कौन सा एप्लीकेशन को uninstall करके दिखा दूँ। यहाँ पे और भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस हैं। जैसे कि आप देखा होगा कि आपको गूगल डू वगैरह आप यूज़ नहीं करते, छप्पन छप्पन एम बी का है, सबसे बड़ा फाइल है, तो आप इसको यहाँ से uninstall कर सकते हैं। ये प्री इंस्टॉल्ड ऐप था, पहले से ही आया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि खटकता है मेरे को, गूगल प्ले। ये भी पचास, लगभग पचास एम बी का है, तो इसको भी uninstall कर पाएंगे ईजिली इसमें। तो इसी प्रकार से आप मल्टीपल एप्लीकेशन को किसी को भी uninstall कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में घंटी का ऑप्शन आए तो उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार and good bye, take care.